देवियों और सज्जनों, आप सबको मेरा नमश्कार और नमश्कार का अर्थ जो मैं जानता हूँ, वो है कि हम आपके अंदर के भगवान को नमण करते हैं। तो देवियों और सज्जनों हमें बुनाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, हम कल मंडला भी गए थे, मैं और पिश्वंदर जी, और आज जो मेरे अख़बारों में देखा कि यहां जबनपूर में हमारा ब्याख्यान होने वाला है, तो शायद यह शब्द गलत है, ब्या ब्याख्यान करने कहीं नहीं जाते हम आपसे संबाद करने जाते हैं, हमारी कोई हैसियत नहीं है ब्याख्यान करने की, तो हम संबाद करने आता आए हैं आपके पास, और आपके राश्ट प्रेम ने हमको यहां खीच के लाया है, और जो राश्ट प्रेम ने हमको यहां रास्ट से जो प्रेम करते हैं, जो देश प्रेमी लोग हैं, जो असल रूप से सनातनी है, जो की इस देश की मिट्टी की पूजा करते हैं जो लोग इस देश को अपनी माता मानते हैं भारत माता उनके कहीं उनके उनके दिल को जो भी 26 जन्वरी को हुआ उससे बहुत आगात पहुँचा है अज तो टेलिविजन का जमाना है सोशल मीडिया का जमाना है कोई चीज छुपा नहीं रहता है सब लोग देख रहे थे भारत की भूमी पर भारत के कैपिटल में किस तरीके से भारत के अस्तित्व पे उसकी मर्यादा पे हमला हुआ ये कोई छोटी बात नहीं है तो देवी और सर्चनों अब लोग इसकी अजीब सी एक परंपरा है हमारे हाँ एक अजीब सी एक लोगों में एक प्रणाली बलाली है वाद भी बात की कि हर चीज़ में आप पश्चिमी देशों का हवाला देते हैं हर चीज़ में आप पश्चिमी देशों का हवाला देते हैं कि केनेडा में ये होता है यूएसे में ये होता है यूके में ये हो रहा है इस में आपकी सोच जो ऐसा सोचते हैं उनको अपनी सोच मुबारक लेकिन मैं आज ये बात कह रहा हूँ कि वहां की प्रजात अंत्रिक बेवस्था चर्मरा चुकी है इसलिए किर्पया उसका हवाला देना बंद कर दें आज जो आपने 26 जन्वरी को जो देखा उसका लोग कहते हैं कि प्रजात अंत्र में सबको सदंत्रता है अपनी बात बोलने की आंधोलन की सदंत्रता है क्या आपको वो सदंत्रता चाहिए जो कि वाइट हाउस को जाके उस पर घेराबंदी कर दे जो रहे हैं अमेरिका में हुआ है क्या आपको वो सतंत्ता चाहिए जो कि कैपिटल हिल में लोग वहां पे घुजगे क्या आप चाहेंगे कि आपके लोग सभा में राज्य सभा में लोग अन्डोलन कारी वहां पे घुजग जाए जो बेवस्था हमारी भारत माता का आबरू नहीं रख सकती है मुझे ऐसा कि मुझे ऐसा प्रजातंद्र नहीं चाहिए और आज मैं पुष्पेंदर जी से बात कर रहा था अरे तुम हमको क्या प्रजातंद्र सिखाते हैं हमको क्या सिखाते हो हमारे हाँ पंच को हमेशा परमेश्वर कहा गया है मैं एक फौज की किताब आपको मालू मैं कि फौज में बहुत सारे रेजिमेंट्स होते हैं तो मैं पुना हॉर्स की नहीं दिहास पढ़ रहा था तो मैं यहीं सोच रहा था कि जब यह हमारा मिलिटरी लौ नहीं बना था और इस्ट इंडिया कंपनी में यह सारी फॉर्स हुआ था तो उस समय कानून किस तरीके से पालन किया जाता था और किस तरह से लोगों को उनको न्याय दिया जाता था तो आपको यह अश्चर होगा कि जब उस समय मिलिटरी लौ नहीं था उस समय भी वहां के रेजिमेंट्स में पंच पंची फैसला करते थे कि कोई अगर देखती कोई भी अगर सिपाही अगर कोई उससे गल्पी हो जाती है तो उसका फैसला जो है वह पंच ही बैठके करता था कि तो हमारे हाँ तो पंच परमेश्वर की परंपरा रही है हमारे हाँ ब्रामन जिसको ब्रह्म का ज्यान था वो शस्त्र की शिक्षा भी देता था वो शास्त्र की भी शिक्षा देता था उनके अपने अपने उनके जो कारे थे उनकी कारे प्रणाली थी उनकी कारे कुशलता थी वो अलग-अलग जबंपे इस्तिमाल होती थी अगर माद आप देखें तो ऐसा नहीं था कि जहाँ भगवान राम गये तो वहाँ जो शुर्शिजो थे कि उनको किसी चंतरीए ने आकर उनको युद्ध प्रणाणदी की उनको शिच्छा दी यह मा भारत मेघृडणाचार को किसी ने जो ने चैनु हमारे कॉरव और पांडव थे उनको किसी इस चंतरीए नीन आकर उन्हों कि अे तो आपको बता हुं कि आप जहां इंडियन बिलिटरी एकैडमी है जहां से हम लोग सब परिशिक्षन प्राप करते हैं उसी जगह पे द्रोना चाहरेगा एक अपना जो उनका जो आश्रम था वहीं पे था टॉंस नदी में उनका आश्रम और तब देखिए मैं तो सेना में था और मैंने कभी ऐसे महाभारत पढ़ने का मौका नहीं मिला था और पता नहीं एक अजीब सी बात होती थी कि घर में महाभारत मत रखो लेकिन मैंने जब उसका अध्यन करना शुरू किया तो माप कीजिएगा मैंने ऐसी चीजे मुझे कुछ मिली जो हमको आज तक मैंने सुनी थी किसी के मुझे हो सकता है आप लोग जाला पढ़े लिखे हो आप लोग ने सुना हो लेकिन उसमें कई चीजें स्टेट क्राफ्ट स्टेट क्राफ्ट या डिप्लोमिसी की शिक्षा महाभारत में दी गई है जब भिष्पितामा बानों की शहिया पर लेटे हुए है और युदिस्टिर उन से पूछता है कि एक राजा को किस तरी से तरीके से राज चलाना चाहिए और किस तरह स प्राक्टिस करना चाहिए और मैं उसमें ली जाओंगा कि उन्होंने कैसे एक कहानी वदाई एक चूहे और एक बिली की लोमासा लोमासा उस बिली का नाम था पलित उस चूहे का नाम था लेकिन हाँ इतना जरूर आज इनोंने कहा कि बहुत बुरा वक्त आने वाला है एक सनातनी होगे और यह भी महाभारत में लिखा हूँ कि जब दोनाचार के आश्रम में जब कौरों और पाड़ों को इकठा किया गया तो सब को उन्होंने खड़ा किया और पूछा उनसे गुरू दोनाचारे ने कि मैं तुमको दुनिया का सर्वस से छत्रिये बनाओंगा लेकिन सर्वस सरे छत्रिये बनाओंगा लेकिन क्या मैं जो कहता हूं वो करोगे तो सब से करके पूछा सब ने अपना सर जो है नीचे कर लिया लेकिन अर्जुन ने बोला अर्जुन ने कहा कि गुरू जी भाई थोड़ा सा उधर शांत हो जाए आप लोग इस तरफ देखें तो अर्जुन ने कहा कि गुरू जी आप जो कहेंगे मैं वो करूंगा और ऐसा हुआ कि उन्होंनों एक एक ड्रिल सेट किया था या उसको कहेंगी एक उन्होंने एक प्रणाली वैक शुरू की थी कि जो सब से पहले सुबह सुबह ये उनके शिश्य शिश्य उनके जाते थे पानी लाने और तौि यूए बैक ए अ इंडुख ऐसे आपके जए उनके शनके पादा कि तरह सब्सक्स कुछन depends शने स्सुख मत खार था यो इन्म्हेंट पलींति पार Turkish तो मैं मैं कह रहा था कि उन्हों ने सब को ये जिम्मेदारी दी थी कि सुबह सुबह तुम गुरुकुल के लिए नदी से पानी लाओ गे और जो सबसे पहले आएगा उसका क्लास शुरू हो जाएगा वहीं से कलास शुरू हो जागा वह गुरुमों का अपना तरीका होता है कि वह देखे कि किसको कितना पैशन है सीखने के लिए तो सब को नोंने एक साइज का घड़ा दिया एक प्रकार का अपने पुत्र अशो थामा को वो उससे कहीं ज्यादा भारी घड़ा दिया कि कहीं ये पहले ना आजा लेकिन वो फिर भी आजाता था अब उन्हें शिच्चा को वो प्रार्म कर देते थे कुछ दिनों के बाद अरजुन ये देखता रहा और फिर कुछ दिनों के बाद वो सबसे पहले आने लगा तो गुरु दुरुणाचारे ने पूछा कि अर्जुन ये बताओ कि कुछ देख रहा हूं कि कुछ दिनों से तुम सबसे पहले आ रहे और मुझे ये भी मालूम है कि तुम पान नदी तक नहीं जाते हो पानी दाना तुम कैसे आते हैं और पानी कहा से आता है तो का गुरु जी आपने मुझे वरुन अस्त्र की शिक्षा दी है मैं वरुन अस्त्र इस्तमाल करके पानी निकालता हूं गुरु दुरु दुरुणाचार ने वो अपने सीने से लगा दिया और उन्होंने कहा कि शस्त्र केवल विद्वनसक विद्वनसक लिंग होता है शस्त्र जो है वो निर्मान के भी काम में आतर है तो यह उन्होंने सीख तो इस परंपरा के जहां लोग रहे हों वहां आप हमको प्री स्पीच और अब क्या बाते हमको सिखाते हो लिबर्टी इस लिए जो यह लोग कह रहे हैं कि हमको अंदोलन करने का पुरा हग होना चाहिए शायद वन लोग को यह ऐसास होना चाहिए कि जो वहां पर ट्रैक्टर आये थे वों स्ट्राग्राइक कर सकते हैं कि उस वहां इतरों सेट्थ वेपनाइज कर दिया कैसे जिहादियों ने पूरे जो मोटर वेहिकल्स है उसको वेपेनाइस कर दिया है उसका स्वस्त्री करन कर दिया है नाइस फ्रांस में 2,000 लग की बात कर रहा हूं जिहादियों ने एक उनी स्टन का ट्रक लेके 86 लोगों को रॉंड डाला लंडन में उसके अगले साल लंडन में चार लोगों को रॉंड डाला बर्लीन में 2019 तो पूरे जो यह पश्चमी देश है वहाँ पे यह जिहादियों का यह अंदाज देखा गया और वही अंदाज हमको कुछ इस जफ्रिस जन्वरी को भी देखने को मिला तो मैं केनेडा के जो टूडो साथ हैं पर्थान मंत्री उनको आज मैं अदाफ कर देना चाहता हूं कि वो दिन दूर नहीं जब जिहादियों की तरफ खनिस्तानी भी आपको उसी ट्रैक्टर से रॉन देंगे दिन इस पात को ध्याल रखिएगा हालाकि मेरी यह मनोकामना है और मैं प्रास्ना करता हूं कि इशोर्करनने केनेडा की धर्थी पे खनिस्तान बने क्लीक्र प्रीगा यह क्राईफ में साथ नहीं बन सकती है वो इसके नहीं बढ़ सकती क्योंकि सिंदो से हैं हिंदू और हिंदू से हैं हिंदुस्तान और सिंदो से हैं इंडस सिंदो से हैं यानि कि इंडस को जो अंग्रेजी में उसको लोग इंडस होते हैं जिसे इंडियार कहते हुई हो तो उसकी जो ये पांज नदिया जो है वो उसकी बेटिया है जिससे की पंजाग शब्द निकला चेना खेनाम रावी सतलच ये सब बेटियां है सिंदू की कोई कोई बेटियों को अपनी मां से अलग कर सकता है क्या मजब तरह करेगा कि मां और बेटी के बीच में वो रिष्टा क्या होगा क्या ये मजब तरह करेगा अगर खलिस्तान बनना है तो उसका कैपिटल होगा उटावा कैनेडा में उटावा वरना वो जो गलती एक बार हो गई और वो हमारी गलती नहीं है वो सकता है हमारे कुछ नेताओं की गलती हो कुछ बंदर जीसके बारे में आपको बहुत तफसील से बताएंगे उनका ये फेवरेट टॉपिक है नेताओं का गलती हो अंगरेजों का गलती हो जिनों ने मा को अपनी बेटी से अलग किया ये दुबारा ये गलती नहीं होगी ये बलती दुबारा नहीं होगी और मैं आपको बता दू कि मज़ग पैदा लेते हैं और मजभग मरते भी है जो पुछ पेंदर जी बार बार कहा करते हैं ठीक है तो देखिए समय का इंतजार करें बहुत से लोग कहते हैं मैं भी कुछ दुनिया का अध्यन करता हूं और जो ट्राजेक्ट्री जे उसको मैं देखता हूं तो वह देखके मुझे ऐसा लगता है कि वो दिन दूर नहीं है जब वो हिस्सा मैं जब वो दिन कहता हूं तो कल की बात नहीं कर रहा हूं जब वो पंजाब पाकिस्तान के पंजाब का भी हिस्सा वो आपके पास वो आएगा और और ये सब कुछ नहीं है कि उनका इतिहास इतिहास अपने पुरवजों का नाम नहीं लेते हैं इसका मतलब ये नहीं कि उनका जो इतिहास अंदगार में है उनका भविश बल्मान हो जाएगा ये भी नहीं होने वाला है कि मजभबने मैं जीमा टाइटल नहीं लिया में उनसे बाजवा टाइटल नहीं लिया तो उनुठों उनसे टाइटल नहीं लिया मुझे यह या दरके दियो के में एक चुनाओ हुआ उसमें जो पूरा चुनाओं की जो प्रतिकृया थी वो जाट वरसिस राज़पूत था जो जाट मुसल्मान थे वो सारे पॉपको पाकिस्तान प्योस पार्टी को सब्सक्राइबे और जितने जितने राजपूत थे तो पि lên अभी वो उसका पीमnd一起 को तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इंदजार कीजिए हमारे साथ एक आते थे टेलिविजन पर आजकर नहीं देख रहा हूं उन्सकों एक अड्मिरल जादेच साहब तो बड़ी कटू शब्द भारत के प्रती बहुत कटू शब्द का इस्तमाल करते थे तो एक दिन मैंने कहा कि अगर तुम अपने पूर्वजों का नहीं हुए तो मजहब के खाट वो गया तब मैंने एड्मिरल जावेद को बोला और मैं थोड़ा रिसर्च करके आया था मेरे का एड्मिरल साथ ऐसा है कि तुम्हारे बापदादा क्या थे तो बुले हम मुसल्मान हैं हम बुले नहीं आप जलंदर के राजपूत थे अब उनको थ्रड़े बड़े अवाथ होगे कि ये कहां से पता चला और फिर मैं ये बार बार उनको ये बात ये कहता था कि ये देखिए ये आपके पुर्वज है अपने पुर्वजों से मत भागिये अगर आप अपना एतिहास अंदकार मैं देखते हैं तो आपका भविश भी नहीं बल्वान होगा और इसी दिये आज पूरी इसलामिक दुनिया में ये कहर जहां भी देके वहां पे कहर इसलाम कि हम लोग अक्सर चर्चा करते हैं पुष्बंदर जी आपको इस पर बताएंगे वह इनका बड़ा फेडरेट वह एक सब्जेक्ट है लेकिन आपको में बता दों कि धर्म और मजहब में क्या फर्क होता है को अल एंडिया इंस्टीट आप मेडिकल साइंसे पे अल इंडिया इंस्टीट आप मेडिकल साइंसेज में लोगों ने अंगदान दिया इसले से पिछले वर्ष कोई कि दो कोई दो सो 239 पीपल डोनेटेग देर ऑर्गेंज उन्होंने अंगदान किया उसमें प्राप्त करने वाले जो थे उसमें दिस्वारी जो डोनर्स थे उसमें जो जिन्होंने प्राप्त किया वो अंगदान के बने लेकिन उसमें से एक भी मुसल्मान नहीं था देने वालों में कोई एक मुसल्मान नहीं था देने वाले में 239 मुसलिम्स थे आउट अफ 239 एक तिस मुसल्मान थे एहमदाबाद के सिविल हॉस्पिटल में 410 लोगों ने अपना अंगदान किया उसमें से प्राप्त करने वाले मुसल्मानों की सरक्या थी पासट उसमें से एक भी मुसल्मान ने अंगदान ही दिया था तो उन्होंने कहा कि पूछा कि भाई जो सर्वे कर रहे थी कि आखिर ऐसा क्यों है तो उन्होंने हमको कहा उनको कर बार कि हमको इसकी अजाज़त नहीं देता है कुरान पुरान इसकी इसाज़त नहीं दे आ है तो फिर पूछा तुम लेते क्यों हैं तो किते हैं रसूल नहीं इसका फर्मान नहीं किया है और लेकिन लेकिन बाकी लोगों से प्राप्त करके जीमंदान देना वो वेलाउड है तो यह होता है धर्म और मजब में फर्क है अंगदान करो मजब कहता है कि अंगदान लो लेकिन मत दो यह है धर्म और मजब का और यह धर्म क्या है धर्म इस नतिंग बट लौ अफ नेचर वो फ़किर्टी का नियम है उसको हम धर्म कहते हैं और जो यह मैंने अपको एक उधारंट दिया यह प्रकिर्टी की नियम के खिलाफ है यह बार को तो देवियों सर्चनों आप देखिए क कि जब धर्म की बात करते हैं तो मेरा अपना यह मानना है कि हम भारत के परिवेश में राजनिती को हम धर्म से अलग नहीं देख सकते हैं यह जो लोग बागी प्रजातंत्र जमूरियत का जो लोग दुखाई देते हैं वो उस परिभासा से हम अगर चलेंगे तो हमारे नु हम मिठ जाएंगे देखिए हमारे देश में विदेशी मैला है उसके लिए धर्म क्या है उसके लिए धर्म है सिहासत उसके लिए धर्म है कुरसी उसके लिए धर्म है कैसा यह धर्म नहीं है यह मजभ भी नहीं है और यह मजभ भी नहीं है और वो विदेशी महिदा और उसका पुत्र आपने देखा होगा कि जैन लोगों को अलग मजभब बनाने में कितनी उन्हों ने उन्होंत कि उसके लिए आप सब को मालूम है के अरनाट का में निगीर्स को अलग दर्जा देने के लिए उन्होंने कितनी मेहनत की उस नालायक को ये मालूम नहीं इस नालायक को यह मालूम नहीं कि और उसकी विदेशी मार को यह मालूम नहीं जो अंग्रेजियों कि वो चाल चल रही थी कि देखें मैंने तो कहा ना कि वहाँ तो वाइट हाउस ट्रम्प जब वाइट हाउस में था तो वहां पर उसके घेरा बंदी हुई वाइट हाउस की उसके बारे में कोई चर्चा नहीं करता है कि अपड़र हिल की चर्ट हिंदुस्तान में वाइट हाउस नहीं है लेकिन दस जनपत एक ऐसी जगह है जहां वाइट लोग रहते हैं तो उस नालायक को यह मालूम नहीं उस नालायक को यह मालूम नहीं कि जैन परंपरा जो है जैन परंपरा का एक सबसे बड़ा कारण यह था कि वैसे लोगों को यह कहा गया कि आपको मुप्ष नहीं मिलेगा तो कोई आए बिगंबर आए बिगंबर आए उन्होंने कहा कि हम आपको रास्ता देंगे हम लोग इस बात से चिंतित हैं या प्रिक हैं कि हमको मोप्ष भी मिलेगा इस हौल में बैठे हुए हम लोग मैं भी नहीं हूँ कि क्या होगा मैं नहीं जानता है कि मोप्ष मिलेगा या नहीं मिलेगा लेकिन जिस सब्विता में इतनी उची सोच हो वो समझ जाएए कि वो कितनी उन्नत सब्विता होगी वो कितनी संपन सब्विता होगी जब आदमी संपन होता है तभी यह मुची मुची दार्शनिक बातों के बारे में वो सुचता है लेकिन आज आप देखिए आप मन्चों की बात करें जाहें वो जेनिव का मन्चों चाहिन पाग का मन्चों अगरिक यह अभी यह जो अंदोनें चल रहा है सोख और अंदोनें पिसानों का मन्चों कि जितने मन्च हैं आप देखेंगे कि उसमें जिए करदार वेखीद होते हैं एक जैसे होते हैं उसमें होगा मावादी यह इलगार परिशत का मन्चों उसमें होगा 형मावदी उसमें होगा जिहादी उसमें आपको मिलेंगे नालायख haloop सब सब वहाई पर मिलेंगे आपको गुर्षाव का सर्थी में जानले के लिए उसका लिए या भी अमरे देश में ठीक है? तो यह तो शर्चित इमां की बात में पर दो उसका भी गुरु आया शर्चित देशमानी अभी एसदार परिषट में उसको भुलाया गया उसको भुलाया कि अससे उसको भुलाकように हिंदूओं को घाली दिलवाया है उसने क्या कहा उसने कहा कि हिंदू समार जो है वो सड़ चुकी है उसने कहा कि संभिधान और ये परजातंत्र ये सब बैमानी है ये बक्वास है और इसी संभिधान के तहट हुआ अद्मी आज देख में है और उसी विश्व निद्याले का ह है जहां पुष्बेंदर जी ने बहुत बच्पन से लेकर अपनी पूरी जमानी महादू जारी अलिगर्पुस्य इंवर्सिटी का है तो मैं उसे ये कहना चाहता हूं कि ये बेवस्था जो है ये जो हिंदू हिंदू कह रहा है हिंदू समार सड़ चुका है थोड़ा अपन आख के सड़ीवी वेवस्था दो ऐसमें डिश्प रिफोत वह संगी तरफ दयेकर सड़ हो एड़ जिसमें की निकाह हलाला हूं आज हमको भी नहीं मालूम कि निकाह हलाला कि इतने प्रड़क्ट भूम रहे हैं जैजब रिप्ल तलाक जब टरिपल तलाक इतना आसान है जब टरिपल तलाक इतना आसान है तो निकाह लाला भी बहुत आसान होगा और आपको बताएगे पुष्बेंदर जी उन्होंने गुए मुझे बताया है कि उनके ऐलीगट मुस्लिम इन्वसिटी में एक रसायंग सास्त के प्रोफेसर ने क किस तरह अपनी ही चात्रा के साथ उन्होंने निकाहला लगिए तो सड़ा हुआ समाज उसको कहते हैं जो माले गनीमत यानि की युद्ध में लूट लूट परविश्वास करता कि और दों की बाट उनके जेवरों की बाट उनके पच्चों की बाट यह चौदा सो साल से यह समाज बुशित रहा है आपको मालू मैं में किस समाज की बात कर रहा हूं लेकिन हम मानते हैं हमारे हम विक्रितियां आती है सनातन में विक्रिया आती है और हमारे हां अवदार भी आते हैं जो कि विक्रितियां को दूर करते हैं लेकिन आपने कह दिया कि आखरी पैगंपर को पैता हो गया अब जो है वही है तो यह विक्रितियां आखिर दूर करें यह दूर कॉन करेगा तो शर्जिव उस्मानी को ये तैय करना होगा कि कौन सा समाज सढ़ा हुआ है और कौन से समाज सढ़ा हुआ नहीं लिए तो आमने देखा मैं इसलिए बात कह रहा हूं कि आपने उसी मंच पर आपने देखा कि मवादी भी थे जिहादी भी थे उसमें कुछ ख़़िस्तानी लोग भी थे जब ये अग्वी मैंने ये बात कई थी कि जब ये शाहिन बाद में सब कुछ हो रहा था तो वहां कुछ लोग लंगर चला रहे थे और शाहिन बाद किसले हुआ था काबुल के गुरुद्वारे में एक नर्संधार हुआ उसमें कुछ बच्चे बच गए थे भारत की भारत सरकार में एक स्पेशल एरक्राफ बेजा और बच्चों को वहां से लेकर आया और उनको अब सी एक अंतरदक उन्हें नागरिकता दी जा रही है तो यह कौन से लोग है साथ? यह कौन से लोग है? लेकिन मैं आपसे यह बताना जरूर मैं चाहूंगा कि जो भी द्रिश आपने इस थभी सेगरे को देखा इस द्रिश के पीचर पर शुभूनी क्या है? कहां से इसकी शुरुआत हुई? और तब आपको और बड़े मैं चाहूँगा कि आप बड़े गौर से मेरी बात को सुने और समझें कि यह कैसे महवादी जिहादी है जितने यह देश के दुश्मन है कैसे एक मंच पर आये और यह तक्ति क्या? तो आप जो रेड कोरीडोर की बात करते हैं यानि कि तुरुपटी तुपशुपटी वो थोड़ा पंजोर हुआ है जरूर इसमें कोई शक्की बात नहीं है कि सबसे पहले यह जो भारत माता के आबुरू पर चोट यह रेड कोरीडोर पर पड़ता रहा है कि सबसे पहले उन्हों ने सौतंत्रता दिवस और घंतंत्र दिवस मनाने के खिलाफ वो फत्वा इशु करते रहें कि आपको एक मैं वाक्या बताता हूं कल भी मैंने इसका वर्णन किया था मैं मिनिस्ट्री ओफोंग के एक स्टडी टीम का सदसे था मावाद के उपर में कुछ साल पहले की बात है कि आपके हां दिया था 36 गर्वी गया था विहार जारकंड उस रही कॉरिडोर में जितने इलाके हैं वहां में गया हूं और नेपाल पर तो मैंने किताब भी लिखिया है तो मुझे रेक कॉरिडोर का काफी मुझे ज्यान है तो वहां पर मैं इसी सिलसिले में जब गया गया विहार में आप लुक्तान तरह मैं गया तो वहां एक डेटी डिटिक मैजिट्रेट तु स्लेटी डिस्टिक मैजिस्ट्रेट्रेट ने मुझे बताया कि देखिए ऐसा देशत देशत है मावादियों का कि उन्होंने अपने लिबरेटेड जोन जो है उनका या उनका जो जोन में उनका नियंत्रन वहां पर उन्होंने एक फत्वा जारी कर दिया कि कोई भी व्यक्ति राष्ट्रिये ध्वच 15 अगस्त को नहीं फैराएगा किसी सभी स्कूल में बच्चे इकठा होंगे लेकिन वह काला जंदा फैराया जाएगा तो उन्होंने कहा कि एक ऐसे ही कोई स्कूल में जब यह सारा कुछ उनके डिक्टार को उबे किया जा रहा था काला जंदा फैरा के तो एक आठवी क्लास की लड़की बच्ची वो दौडते हुए आई गई उसने जंडा काला जंडा नीचे किया और अपने साथ कि लाई कि उसने जंडा फैराया तो एसा कि देडियोगों सभ्जनों कि वह वह परिवार उसके बाद से मुझे मालूम नहीं है की अभी वो कहाँ है उनका कहा ठीकाना है सिर नहीं मालूम है लेकिन कुछ समय एक द पता निचानद है उनके परिवार करें तो इस तरह की दहशती लेकिन लेकिन गौर करने वाली ये बात है कि उस बच्ची का चरित्र देखें और उस बच्ची का परवरिष देखें और टिकेट टिकेट का प्रेटर देखें और उसकी परवर्ष देखें जो भी विक्ती जो भी विक्ती 26 से 11 को ये 26 जनवरी या 15 अगस्ट को भारत माता की आगरू पे प्रहार करता हो तो उसकी पैदाईश पर मुझे शक है उसकी परवरिश और उसके चरित्र पर मुझे रोना आता है 26 जनवरी एक रास्ट्री ये परवर बच्चे आप थोड़ा NCC कैंप में जालिए और वहां देखिए कि चार वज़े सुबह बच्चे उठ जाते हैं और किस तरह से परेड का रिहर्सल करते हैं और कितनी गर्व की बात होती है कि जो अपने अपने स्टेट से 26 जनवरी के परेड में रिप्रेजेंट करने जाते हैं वह पेड़ला पब्लिक स्कूल की बलड़कियां जो बैंड बजाता है बैंड का उनका जो कॉंटीजेंट होता है बाकि आप छोड़तीजी इतना उत्सा और वही नहीं जो परेड में हिस्सा लेते पूरा देश पूर कि उस उस समय अपनी भारत भारत माता के आब रूपर तुम ने प्रहार किया और अब यह लेप्रिस लोग कहते नहीं जी यह जंडा नहीं था वो जंडा नहीं था तुमने उस दिन 26 जनवरी भारत की एक शक्ति का प्रदर्शन है तुम अपना प्रदर्शन दिखा रहे थे इनके हाथ में शुकर करो कि इनके हाथे में हथियार नहीं था नहीं तो जो गुरु दुरुनाचारे ने अर्जुन को सीखाया था ना यह अर्जुन नहीं यह सब दुर्योधन के उतार है तुम दिल्ली में रहने वाले लोग जो टेलिविजन में हम देख रहे थे एक तरह का एक्जाइटी होता है घबराट होती है कि पता नहीं क्या होगा अपने लिए नहीं है तेश के जिए हमने तो अपना जिन्दगी जी लिया लेकिन देश के लिए लगता है और मेरी एक प्रार्टना है कि यह एक बार नहीं यह दूसरी बार यह हो रहा है अगर आप 26 जन्वरी की मर्यादा को नहीं सुलिष्टित कर सकते हैं तो किर्प्या ऐसे रास्ट परवर ना मनाएं लेकिन थारत माता की आबरू के दुबारा प्रखार में होना चाहिए कि तो देवी और सिजनो मैंने आपको रेट कॉरिडोर के बाथ कि और अभी इसकी बात की मैंने इसके शुरुआत का मस्री इक message हुई किसने करेद़्वाइए शुरू ठोड़ा उसके जार इसकूरा विगान फर्माई और तब आपको सारी आप याद कीजिए यह वही वक्फा था वही पीरेट था 26 जन्मरी का यह आग्मी ने अंदोलन किया इसलिए अंदोलन किया इसी को पर लेगी तो उस समय यह एक संभाइधानिक बद्धे था दिल्ली का मुख्र मंतर इसको जंतर मंतर इसको ने डेजिगनेट किया गया था कि आप वहां पर अपना धरना यह करो वहां से नहीं करके यह अपनी फूरी जो अंदोलन कारी थे उनको लाके यह बिल्कुल जो नर्व सेंटर है रेल भवन पर आके वो पैठ किया वहां पर इसने अपने टेंट लगा दिए रजाईयां आ गई खाना आने लगा जैसे अभी पिकनिक हो रहा था फुट मसाजर गारू हिरोईन का इंजेक्शन वह सारा खुछ उत्दाम वहां भी ठीक है ना तो सुबह सुबह मफलर लगाए अपनी गंदी शकल लेके यह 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 आदमी मैं लोगों को आवाहन देता हूं यहां चार पुछ लोगी घट्र हो जाएंगे कि भारत का भारत का ग्री मंत्री यह शिंडे कहा बैठेगा आप बताइए कि बिना ओफिशिल पेटमेज के कोई ऐसा कर सकता है कि वह पढ़ना मुखर जी ने फिर आखरी में स्कॉल्टी मेटल दिया कि यहां से अगर राष्ट्रिये पर 36 जन्वरी को कुछ अगर तुमने टार्गेट करने की कोशिस की तो तो तुम्हारी ऐसी की तैसी कर दूँगा फिर उन्होंने का कि यहां से चले जाने को पाड़ नीचे इतनी तुमान उसके शके नेचे पुलीस हें और को बसंथा है उस आदमी को इतन हिमत कि उसकी उसकी उसका पीट्ररेंड है विदेशी मैदा को कां जान अब कि आप अस्तर पर कांगरेशी है नहीं जानते होंगे लेकिन वो उस एक वीदेशी मैना का बीटिंम तो आप देखिए कि वो व्यक्ति कि हाथ में अगर पुलीस अगर उसके नियंत्राइंज में दिल्ली की पुलीस होती तो वो क्या कुछ कर बैठता है वो सकता है यूक्राइन वाली हालत हो जाती है हो सकता है